3rd of April 2023 और आज है World Aquatic Animal Day जिसे WAAD भी कहा जाता है यह दिन बेसिकली उन एनिमल्स के लिए अवेनस पैलाना है जो कि हमारे Oxygen Air Breathing Animals से Water Breathing Animals की तरफ ले जाता है अगर इसकी हिस्ट्री में जाए तो 2020 में Levis & Clark Law School में Animal Law Clinic के कुछ स्टुडेंट्स और प्रोफेसर्स ने मिलके इस दिन को Establish किया उनका मेन परपस अवेनस पैलाना था स्पेशली फॉर्ड़ एक्वेटिक बिंग्स बिकाज एर ब्रीधिंग एनिमल्स हमारे आसपास विसिबल रीजन में आ जाते हैं इसकी वज़े से जो एनिमल्स हमारे एक्वेसिस्टम का बहुत ही इंपॉर्टन पार्ट है वो हमसे मिस हो जाते हैं विकाज हमारा सारा नेचर एक फूड चेन पर बेस्ट है और इस फूड चेन में सारी कडिया इंपॉर्टन थैं और एक्वेटिक लाइफ इस फूड चेन इस दे के परपस एक और था कि वल्ड में सारी कंट्रीज एक्वेटिक एनिमल्स के सीफटी के लिए और अवेर्नेस के लिए पॉलिसीज क्रेट करना शुरू करें और आज अगर 2023 में दिखा जाए तो एक्वेटिक एकोसिस्टम को बचाना बहुत जादा सरोरी है क्योंकि हम एस टूरिस कूबा डाइविंग के तूरू एक्वेटिक लाइफ का मज़ा तो लेते हैं हमारे इंडलिजेंस की वज़े से क्ते प्रवल्म होती है, वह मम नेजर अंदास कर देते हैं हमारे इंडुस्स्टिल्इजेशन के वज़े से, जो भी पॉल्यूटिंड या जो भी पॉल्यूशन हम निकाल रहे हैं वो mostly हम नदियों में या फिर समदर में फेकते हैं जुकि directly impact करता है हमारे aquatic life को हाँ, there are few people's जो हम YouTube में भी दिखते हैं कि जो लोग work कर रहे हैं voluntarily aquatic animals और उनकी life को save करने के लिए but we all have to come together to save them तो इसी pledge के साथ कि हम as a human aquatic life को save करने के लिए अपने तरफ सारी कोशिशे करेंगे और कोशिश करेंगे कि हम अपने pollutants को aquatic life की तरफ जाने ना दे तो उसी के साथ आज है 3rd of April 2023 और आज है World Aquatic Animal Day आप भी इस दिन को celebrate कीजिए अगर आप समुंदर के पास रहते हैं या फिर नदी के पास आपका घर है तो आप आज के दिन aquatic life को करीब से देखने की कोशिश कीजिए और साथ में लोगों को बताइए कि aquatic life कितनी important है especially आज के दिन ये awareness आपको फैलाना ही पड़ेगा तो इसी knowledgeful और daily ग्यान के लिए focus का ग्यान को follow केजिए और focus का ग्यान लेते रहिए